आओ लौट चले गांव की ओर, प्रकृति की ओर। GaonVani स्टूडियो के रविवार विशेष कार्यक्रम में आज हम Thanagazi में Sariska अभ्यारण्य के पास में स्थित बांदीपुल हनुमान जी के मंदिर के पास आपको लिए चलते हैं। हम मंदिर प्रांगण के पास में हैं और यहाँ के स्थानीय लोगों से जानकारी मिली कि इस मंदिर का प्राचीन काफ़ी ऐतिहासिक महत्व बताया गया है। राजा मानसिंह ने हाथी के ऊपर हनुमान जी की मूर्ति को रखकर और स्थापित करने के लिए यहाँ वो लेके आ रहे थे, तो हाथी पर जो वो मूर्ति रखी हुई थी, हाथी इस क्षेत्र में आकर यहीं पे रुक गया और काफ़ी प्रयास के बाद भी वो नहीं उठा और आगे नहीं बढ़ा। तो यहाँ के आ, लोगों ने आ, उस मूर्ति को यहीं पर स्थापित किया और उसके बाद से ये जो हनुमान जी की आ, जो मूर्ति है वो यहीं पर प्रतिस्थापित की गई है। हम आपको मंदिर प्रांगण की ओर लेके चल रहे हैं। बिल्कुल पहाड़ के नीचे सकड़े रास्ते से उतरने के बाद इस मंदिर प्रांगण में पहुंचा जाता है। बगल से एक नदी का जो एक मार्ग है, अब तो फिलहाल नदी सूखी हुई है, लेकिन पहले ये अनवरत लगातार वर्ष भर बहती रहती थी। रूपा रेल नदी का जो जल यहाँ से बहते हुए आगे की ओर जाता था, लेकिन आज बिल्कुल ये सूखी अवस्था में है। वर्षा काल में इसमें पानी आता है बहकर और रूपा रेल नदी का जो रास्ता है, मार्ग है, नटनी के बारा तक ये पानी यहाँ से चला जाता है। चलिए हम मंदिर प्रांगण की ओर चलते हैं और यहाँ आपको मंदिर में हनुमान जी के दर्शन कराते हैं और साथ में दिखाते हैं कि मंदिर का जो आसपास का एरिया है। हम मंदिर प्रांगण के मुख्य मार्ग पर पहुंच चुके हैं। हम आगे की ओर मंदिर में हनुमान जी के मूर्ति की ओर बढ़ रहे हैं। यहाँ आगे धूना बना हुआ है और जस्ट उसके बगल में ही हनुमान जी की ये मूर्ति को स्थापित किया हुआ है, जो आप यहाँ देख सकते हैं। और प्राचीन समय से ही काफ़ी लोगों की आस्था रही है यहाँ पर और लोग यहाँ पर आकर, और मंगलवार और शनिवार की हम बात करें तो काफ़ी बड़ी संख्या में यहाँ पर लोग आते हैं और अपनी मुरादें पूरा करने के लिए आराधना करते हैं। ये प्राचीन समय से यहाँ पर इस मूर्ति को स्थापित किया है और आपको हमने दिखाया कि ये बांदीपुल हनुमान जी का जो मंदिर है ये काफ़ी सालों पुराना है, लोगों की आस्था भी है और भारी संख्या में लोग यहाँ आकर और अपनी मुरादें पूरी करने के लिए आराधना करते हैं। जस्ट बगल में एक मंदिर और बना है और ये पूरा मंदिर प्रांगण। और जो हम बात कर रहे थे कि नदी का जो बहाव क्षेत्र है वो मंदिर के बिल्कुल पीछे की तरफ काफ़ी सारे खजूर के पेड़ यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। और माना जाता है कि प्राचीन समय में अनवरत यहाँ पर लगातार नदी बहती रहती थी। बिल्कुल पहाड़ों के बीच में, दो पहाड़ों के बीच का ये क्षेत्र है। आगे एक पुल भी बना हुआ है जहाँ से पानी बहकर और आगे की ओर जाता था और इसे बांदीपुल हनुमान जी के नाम से इस मंदिर को लोग काफ़ी पूजते हैं, काफ़ी लोगों की मान्यता है इस मंदिर को लेकर। तो हम इसी प्रकार प्रकृति के नज़ारों के बीच धार्मिक स्थलों को भी आपको हम GaonVani स्टूडियो के रविवार विशेष कार्यक्रम में आप लोगों तक पहुंचाने का काम करते हैं। यहाँ आप देख रहे हैं कि मंदिर के पास में जो बना पेड़ है उस पर लंगूर बैठा हुआ है और वो बिल्कुल मस्त मौला अपने आहार को खाने की एक बिल्कुल फुर्सत के पलों में बैठकर वो अपने भोजन का आनंद ले रहा है। तो ये प्रकृति है, हर जीव जंतु को आसरा देने के साथ उसका भरण पोषण करने का भी वो एक सुनियोजित व्यवस्था करके और रखती है। इसीलिए हमने अपने कार्यक्रम का नाम रखा है आओ लौट चले गांव की ओर प्रकृति की ओर, क्योंकि गांव और प्रकृति और प्रकृति के साथ आसपास का जो पेड़ पौधे, हरियाली, पशु पक्षी, पक्षियों की चहचहाट की ये आवाज़ मन को बिल्कुल मन मोहने वाली सिचुएशन होती है। हम अगर इस प्रकृति के बीच कुछ फुर्सत के पल विचरण करने के लिए अगर समय निकाल के आए तो ना सिर्फ तरोताज़गी का एहसास मस्तिष्क में होता है, साथ में आपको प्रकृति की गोद में बैठकर और उसके नज़ारों को देखकर मन में और आपके मन मस्तिष्क में और आपके अंतर पटल में इन चीज़ों को आप आँखों से निहारते हैं तो सच में एक मेडिटेशन का सा एहसास आप लोगों को होता है। और प्रकृति ने अपनी सुनियोजित व्यवस्था इस तरह से बनाई है, हर जीव जंतु पशु पक्षी सभी का आसरा देने के साथ उनके भरण पोषण, विचरण और उनके जीवन को आगे बढ़ाने का, संचार करने का काम भी प्रकृति यहाँ पर देखने को मिलता है जब आप लोग आते हैं। तो चलिए अगले रविवार फिर आपको इसी प्रकार नई एक रोचक जानकारी के साथ आप लोगों को हम रूबरू कराएंगे। तो हमारे गांव वाणी स्टूडियो के गांव वाणी चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब करें और समय-समय पर इसी प्रकार प्रकृति के नए अपडेट्स, नए नज़ारे, नए दर्शनीय स्थल जो हमारे इर्द गिर्द हैं, हमारी आंखों से ओझल हैं, उन्हें आप आकर देख सकते हैं। धन्यवाद।